नमस्कार जी, मैं भगवंत मान। जैसा कि आप सब जानते हैं कि Punjab में हमारी सरकार शिक्षा के क्षेत्र में एक नई क्रांति लाने की गारंटी देकर आई थी। वो इस सिलसिले में हम पूरा दिन रात एक करके मेहनत कर रहे हैं। सबसे पहले हमने मेगा पीटीएम्स किए सरकारी स्कूल्स में, ताकि अध्यापक और बच्चे के पेरेंट्स, माता-पिता के बीच की दूरी कम हो, आपस में तालमेल हो। बच्चा स्कूल में क्या परफॉर्म कर रहा है ये बच्चे के पेरेंट्स को पता होना चाहिए, और बच्चा स्कूल के बाद क्या एक्टिविटी करता है ये अध्यापकों को पता होना चाहिए, जिसकी चारों तरफ बहुत तारीफ हुई, बहुत लोगों ने इसको सराहा। उसके बाद हम स्कूल ऑफ एमिनेंस लेके आ रहे हैं ताकि बच्चे का जो माइंड है वो किस तरफ जा रहा है, बच्चे की रुचि क्या है, उसकी दिलचस्पी किस क्षेत्र में है, उसको उसी क्षेत्र की ट्रेनिंग दी जाए ताकि वो अपनी मनपसंद का जो है चुनाव कर सके अपने करियर का। और जैसे कि कहते हैं कि अध्यापक जो होते हैं वो देश का भविष्य होते हैं, इसीलिए उनको नेशन बिल्डर कहा जाता है, कौम के निर्माता कहा जाता है। जब दिल्ली के क्रांतिकारी मुख्यमंत्री श्री अरविंद जी केजरीवाल और हमारी टीम Punjab में इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे, तब हम Punjab के लोगों के साथ एक वादा भी कर रहे थे कि हम सरकारी अध्यापकों को, हेडमास्टर्स को, प्रिंसिपल्स को विदेशों में ले जाकर पढ़ाई के नए-नए तरीके सिखाकर ट्रेनिंग दिलवा कर लाएंगे ताकि वो यहाँ आकर अपने Punjab के बच्चों को उसी तरीके से पढ़ाएं और बच्चों का जो भविष्य है वो सुनहरा बनाएं। और इसी सिलसिले में हमारा पहला बैच छत्तीस प्रिंसिपल्स का Singapore जा रहा है। मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि चार फरवरी को छत्तीस प्रिंसिपल जो हैं सरकारी स्कूलों के, वो चार फरवरी को यहाँ से जाएंगे और छः से लेके दस फरवरी तक उनका प्रोफेशनल टीचिंग ट्रेनिंग सेमिनार होगा। ग्यारह फरवरी को वो Punjab वापस आ जाएंगे और मुझे उम्मीद है उनका Singapore का जो तजर्बा है वो नॉट ओनली उनके कुलीग्स के लिए बल्कि विद्यार्थियों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। इससे श्री अरविंद केजरीवाल जी ने जो देश में शिक्षा में क्रांति लाने का सपना जो सजोया है, उस, उस सपने को भी साकार करने में मदद मिलेगी और Punjab शिक्षा के क्षेत्र में अव्वल और नंबर वन का दर्जा हासिल कर लेगा।